अगर आप क्लाश 12 में हैं और महाराष्ट बोर्ड से हैं आपका एक्जाम बहुत नस्दीक है यानि कल परसों में आपका एक्जाम है और आपने अलंकार बिल्कुल नहीं पढ़ा है तो आपको टेंसल लेने की जरूरत नहीं है आप बहुत सही जगा पे आ गए हो आज की इस लेक्चर सुरू करते हैं और समझते हैं सबसे पहले मैं आपको बता दूँ कि कौन-कौन से टॉपिक से आपको एक्जाम में क्वेश्चन पूछे जाएंगे अलंकार से संबंदीत आपको अतिस योक्ति अलंकार उपुमा अलंकार उप्रिक्षा अलंकार रूपक अलंकार अब बच्चे गलती क्या करते हैं जो इंगलिस मीडियम के हैं उनकी में बात कर रहा हूं इसकी वर्तनी वर्तनी का मतलब है spelling गलत लिख देते हैं जिसके कारण उनका मार्क्स कर जाता है तो आपको ध्यान में रखना है अतिस योक्ति कैसे लिखा जाता है उपुमा कैसे लि रखना है तो आईए question देखते हैं कैसे आपको परिच्छा में पूछा जाएगा आपको पूछा जाएगा निमलिखित पंक्ति में से उद्रित अलंकार पहचान कर उसके नाम लिखिए तो आपको ऐसा statement दे दिया जाएगा और आपको पहचान के लिखना होगा कौन सा अलंकार है एक बात याद रखना आपको option नहीं दिया जाएगा मैंने यहां पर option इसलिए दिया है ताकि आपका practice हो जाए लेकिन आपके exam में जो question आएगा इससे directly आएगा आपको खुद से पहचान कर उसका नाम लिखना रहेगा तो अब ही मेरे साथ पहचानने का प्रियास कीजिए पहचानीय कौन सा अलंकार है पहला है उधो मेरा हृदय तल्था एक उध्यान न्यारा अब आप पहले line जब पढ़ोगे तो आपको यहीं से पहचान लेना है कि कौन सा अलंकार है यहां पे देखर रहे व chuckling इखा है उधो मेरा हृदय तल एक उध्यान था तो यहां पर यस Nach सोधा माता जो हैं उधो से कहती है जो मेरा हिरिदय है उध्यान है तो यहां पर हिरिदय को सीधा सीधा क्या कहा जा रहा है उध्यान कहा जा रहा है उध्यान का मतलब होता है बगीचा तो जब दो अलग अलग चीजों को एक रूप माल लिया जाता है यानि एक ही माल लिया जा दिया जाएगा और खुद से लिखना रहेगा रूपक अलंकार आपको ऐसा उपसन नहीं दिया जाएगा इस बात को ध्यान में रखना ठीक है मैं आपको टोटल 21 उधारण बताने वाला हूं और इससे बाहर से एक भी नहीं आएगा तो आएए दूसरा देखते हैं दूसरा है चरण कमल सम कोमल अब आप पहचानिए कौन सा लंकार है सम का मतलब होता है के समान तो जहां पर दो चीजों की तुलना की जाए और बताए जाए के जैसा के समान तो याद रखना वहाँ पर उपमा लंकार होता है आप इसका अर्थ समझो क्या लिखा है चरण कमल चरण यान पयर भगवान का जो चरण है कमल के समान कूमल है तो यहां पर हम याद रखना के समान आएगा वहां पर हमेशा कौन सा अलंकार रहेगा उपमालंकार, उपमालंकार में क्या होता है, दो चीजों की तुलना की जाती है, बताया जाता है के जैसा के समान, तो जहाँ पे के जैसा के समान रहेगा, तो वहाँ पे उपमालंकार होता है, तो इसका मतलब क्या है, चरण कमल, यानि जो पैर है, वो कमल, सम का मतलब होता है, के समान क्या है? कॉमल है इसलिए क्या है? अगला question देखते हैं अगला question है तो यहाँ पे ए तो है उत्प्रेक्षा लंकार आप इसको कैसे पहचानोगे? उत्प्रेक्षा लंकार तो याद रखना उत्प्रेक्षा लंकार में जो है संभावना प्रगट के जाते हैं यानि जैसा ए है वैसा ए है तो इसको पहचानने का एक ट्रिक है याद रखना उत्प्रेक्षा लंकार में हमेशा मानो जनू जाना हूँ मनू माना हूँ ऐसे सब्द आते हैं इसको याद रखना मानो जनू जानना हूँ मनू माना हूँ जहां पे ऐसे सब्द आपको दिखाई दें आप आखे बंद करके लिखे देना कौनसा लंकार उत्प्रेक्षा लंकार उत्प्रेक्षा लंकार में क्या होता है दो चीजों को इ यहां पे देखो क्या आ गया मानो इसकी यही पहचान है तो जहां पे आपको मानो जन जाना हूं मनू माना हूं ऐसे सब्दाएंगे तो समझ लेना कौन सा लंकार है उत्प्रेक्षा लंकार है मानो नील मड़ी सैल पर नील मड़ी एक पत्थर होता है जो नीले कलर का होता है आत्या परयो प्रभाद जैसे नील मड़ी पत्थर पर आके सुबा की रोसनी पड़े वो पीला कलर का दिखाई दे वैसे ही कृष्ण भगवान सुन्दर लग रहे हैं पीले कपड़े पहन के मैं मैंने सभी अलंकार जो है अलग सेपरेट पढ़ाया यहां पर मैं question करा रहा हूं अगर आपको सभी अलंकार separate देखना है उसका वीडियो आपको नीचे description में मिल जाएगा नहीं तो आप playlist में जाके सभी अलंकार जो है अच्छे से देख सकते हो ठीक है अगला question देखते हैं अग अगर उसके घर के आप चारो तरफ जाओगे तो आपको तीथी देखने के लिए पत्रा देखना पड़ेगा क्योंकि उसके घर के चारो तरफ हमेशा उजाला रहता है मतलब अंधेरे में अगर आप जाओगे तो वहां पे ओ लड़की इतना या जो इस्तिरी है इतना जाद पत्रा देखना पड़ेगा यानि पत्रा देखके आपको तिथी समझ में आएगी उसके घर के चारो तरफ क्या होता है पुर्डिमा रहती है पुर्डिमा आनन उ-पु जासुथ ऊसके घर के चारो तव ठरफ प्रकास रहता है क्या ऐसा संब्भव है नहीं ना तो यहां पे बढ़ा चढ़ा कर बताया जा तो याद रखना वहाँ पे 38 योग्ति अलंकार होता है 30 योग्ति अलंकार में क्या होता है हम K focuses चीजों को बढ़ा चढ़ा कर बताया जाता है अभी कोई सुन्दर इस्तरी है उसे अंधेरे में रख दोगे तो क्या प्रकास फ्रजाएगा ऐसा तो संभव नहीं है लेकिन उसके सुन्दरता का वर्डन यहां पर ऐसे किया गया है बताया गया है को इस्तरी इतना ज्यादा आओगे तो आपको 15 लेकर जाना पड़ेगा तितossible समझ में नहीं आएगी तो यहां पर बढ़ा चड़ा कर बात की जा रही तो याद रखना अगला क अग़्यास के जडमत होत सुझान रसरी आवद जाता है शिलपर पड़त निसान एक उंसा अलंकार है तो याद रखना य जो है द्रिष्टांत अलंकार है द्रिष्टांत का मतलब होता है उदाहरण द्रिष्टांत का मतलब क्या होता है एक मिनट हाँ द्रिष्टांत का मतलब होता है उदाहरण तो यहां पर एक बात कही जाएगी उसकी सक्तेता प्रमाडित करने के लिए उसी ठंकी एक और बात कही जाएगे यानि उदहरण के अनुसार उसे समझाया जाएगा तो जहाँ पर उदहरण के अनुसार समझाया जाएगा तो वहाँ पर क्या होगा द्रिष्टांत अलंकार होगा द्रिष्टांत का मतल़ होता है उदहरण अब देखो लिखाए करत करत अभ्यास के जडमत होती यानि रसी बार-बार आती जाती है जिसके कारण सिल यानि पत्थर पढ़ निसान पढ़ जाता है वैसे ही अगर जो व्यक्ति जो व्यक्ति है जिसके पास कम दिमाग है वो बार-बार अभ्यास करेगा तो भी क्या हो सकता है ज्यानी हो सकता है तो याद रखना द्रिश्टान क ऐंकर जा रहे तो राम जो है रतं हैं राम को क्या और यहां प्रभुसरी राम-को पागाया समझ्यों रतन धन धन पाईया तो यहां के राम-कति मैंने राम-पतिन धन धन गया वा चीजों की तुलना की जा रहा है लेकिन कैसे उन दोनों चीजों को एक रूप मान लिया जा रहा है तो जहां पर दो चीजों को एक रूप मान लिया जाएगा तो वहां पे कौन सा अलंकार होगा रूपा का अलंकार होगा अगला उधारण देखते हैं अगला उधारण है गणकर जाएगी के जैसा के समान जहां पे कौन सा कर रहेगा तो याद रखना वहां पे उपमालंकर रहेगा आगे समस्ते हैं अगला question है उस क्रोध के मारे तन उसका कापने लगा मानो हवा के जोर से सोता हुआ सागर जगा तो यहाँ पर देख रहा हो एक सब्दाया है मानो तो इस चीज को ध्यान रखना उत्प्रेक्षा अलंकार में हमेशा मानो जनु जानौ मनु मानो ऐसे सब्दाएंगे तो जहाँ पर ऐसे सब्द आपको दिखाई दें आपको आखे बंद करके टिक कर देना है या लिख देना है वो कौन सा लंकार है उत्प्रेक्षा लंकार है उत्प्रेक्षा लंकार में क्या की जाती है संभावना प्रगट की जाती है जैसा ए है वैसा ओ है आप इसका अर्थ समझो उस उनका जो गुसा है उनका जो क्रोध है वैसे ही आता है तो यहां पर संभावना प्रगट की जा रहे जैसा ए है वैसा ओ है इसलिए क्या है उत्प्रिक्षा लंकार तो उत्प्रिक्षा लंकार में जानो जनो मानो मनो जैसे सब्द आते हैं याद रखना ठीक है अगला दिखते से पहले पूरी लंका जल जाती है और पूरे निसाचर जो राच्छस है और भाग जाते हैं जब हनुमान जी लंका में जाते हैं है ना लंका में जाते हैं सीता माता का पता लगाने तो यहाँ पे बता जा रहा है कि हनुमान जी के पूछ में आग लगने से पहले ही लंका जल और निसाचर भाग जाते हैं तो यहाँ पे बढ़ा चढ़ा के वर्डन किया गया है तो यहाँ पे बढ़ा चढ़ा के वर्डन किया जाएगा तो याद रखना वहाँ पे कौन सा लंकार होगा अतीस योक्ति अलंकार अगला है सबय सहायक सबल के कोण ना निबल सहाय पवन जगावत आगी ही दीपई देत बुझायब तो यहां पर देख रहे हैं उदहरण से बात समझाई जा रही है तो जब बात उदहरण से समझाई जाएगी तो वहां पर कौन सा अलंकार होगा याद रखना दृस्टांत अ कोई नहीं करता है अब इस बात की सत्यता को प्रमाडित करने के लिए इसी के जैसा एक और बात कही जाएगी यानि एक उदहरण दिया जाएगा उदहरण से समझाए जाएगा तो यहां पर उदहरण है पवन जगावत आग ही पवन का मतलब है हवा आग को बढ़हा देता ह है दीपा ही देत बुझाए और दीपक को बुझा देता है दीपक चोटा होता है हवा उससे बुझा देता है और वही हवा जो है आग को बढ़हा देता है तो इस बात की सत्यता को प्रमाडित करने के लिए उसी ढंकी नीचे कोई और बात कही गई है यानि उदहरण से समझ द्रिस्तान का मतलब होता है उदारण समझा अगला देखते हैं अगला है चरण सरोज पकारन लागा तो यहां पर चरण को सरोज कहा जा रहा है सरोज का मतलब होता है कमल सरोज का मतलब क्या होता है कमल तो यहां पर चरण को क्या कहा जा रहा है कमल कहा जा रहा है पकारने का मत उपमान लिया जाएगा तो कौन सा लंकार होगा रूपा का लंकार होगा तो कौन सा लंकार है रूपा का लंकार है यहाँ पे तुलना की जा रहे लेकिन यहाँ पे चरण को सीधा सीधा क्या कहा जा रहा है कमल कहा जा रहा है सरोज कहा जा रहा है इसलिए कौन सा लंकार है के समान जहां पे आएगा वहां पे उपमालंकार होगा तो इसका अर्थ पहले समझो क्या है जीव बिनु देह, देह का मतल़ होता है सरीर लिखाए जीव बिनु देह यानि जो सरीर है उसमें जानना हो नदी बिन वारी, वारी का मतल़ होता है पानी और अगर नदी में पानी न हो जैसे ही अनाथ वैसे ही जैसे और वैसे वैसे ही अनाथ पूरुस बिन नारी पूरुस के बिना नारी जो है पूरुस के बिना क्या होती है अनाथ होती है तो यहाँ पर के जैसा बता जा रहा है कि जैसे देखो यहाँ पर क्या लिखा ये उपमालंकार है थोड़ा सा इस इसांपल को अच्छे से समझ के जाना थोड़ा सा टफ है बच्चे गलत कर जाते हैं तो गलत नहीं करना याद रखना है उपमालंकार है आगे चलते हैं अगला लता भवन्ते प्रगट भैते ही अवसर दो भाई निक से जनु निक से एक मिनट हाँ निक से जनु जुग बिमल बिंदु जलद पटल बिगलाई यहाँ पर क्या आ गया जनु आ गया जनु जानु मनु मानु मानु सब्द आएंगे तो आपको आखे बंद करके क्या टिक कर द मान vendo हैं ऐसे सबड आएं हैं कि नहीं अगर आएं हैं तो आपको लिख देना है कौँसा लंकार उत्पृक्षा लंकार उत्पृक्षा में क्या किया जाता है? यहाँ पर संभावना प्रगड की जाते जैसे ए है वैसे ओ है तो इसका मतलब समझो लता भावन थे प्रगट भैत यह अवसर दो भाई लता भावन यानि पत्तियों का जो घर बनाये गए उसी में से पत्तियों को हटा के लता कुण्जु को हटा के दो भाई आते हैं दो भाई यानि राम और लक्षमन निकसे जन वैसे पत्तियों के जुन्ड से कौन आते हैं राम और लक्षमन आते हैं जैसे चंद्रमा जो है बादुलों को हटा के निकलता है वैसे ही राम लक्षमन जो है उस लता भावन को यानि जो पत्तियों का घर है उसे हटा के बाहर निकलते हैं तो इसलिए कौन सा लंकार है उत् प्रिक्षा में संभावना प्रगट की जाती है, जैसा ए है, वैसा ए है, clear, अगला देखो, अगला question है, पड़ी अचानक नदी अपार घोड़ा उतरे कैसे पार, राड़ा ने सोचा इस पार तब तक चेतक था उस पार, यहाँ पर बता जा रहा है कि महाराड़ा प्रताब एक कि युद्धकर के महाराड़ा प्रताब जो हैं, वा रहे थे, तो सोच ही रहे थे कि घोड़ा कैसे उतरे पार, क्योंकि उनके सामने बहुत बढ़ी नदी आ जाती है, राड़ा ने सोचा इस पार तब तक चेतक था, उस पार, राड़ा के सोचने से पहले घोड़ा क्या होत तिस योगति, यतिस योगति का मतलव होता है बढ़ा चढ़ा कर कही गई बात, ठीक है, अगला उधारनड देखो, अगला उधारनड है एक मियान में दो तलवारे कभी नहीं रह सकती किसी और पर प्रेम पती का नारिया नहीं सह सकती तो इसका मतलब समझो एक मियान में तलवार रखने का जो कवर होता है उसे हम लोग क्या कहते हैं? मियान कहते हैं एक मियान में दो तलवार नहीं रह सकती एक तलवार रखने का जो cover होता है उसे मियान कहा जाता है एक मियान में दो तलवार कभी नहीं रह सकती अब इस बात को समझाने के लिए नीचे उधारण दिया गया है किसी और पर प्रेम पती का नारिया नहीं से सकती अगर कोई पती है दूसरे पतने से या किसी दूसरे इस तरी से प्रेम करे तो इनारिया बिल्कुल बरदास्त नहीं कर सकती वैसे ही एक मियान में दो तलवारे कभी नहीं रह सकती इस बात को समझाने के लिए नीचे उधारण दिया गया है जब बात उधारण से समझाई जागी तो कौन सा लंकार होगा याद रखना ग्रिष्टांत लंकार होगा अगला देखते हैं अगला है सिंधु सेज पर धरा वधू अब तनिक संकुचित बैठी सी यहाँ पे सिंधु को सेज कहा जा रहा है सेज का मतलब होता है बिस्तरा बेड बिस्तरा होता है ना बेड सोने वाला जो बेड सिंधु नदी को क्या कहा जा रहा है सिंधु एक नदी है उससे क्या कहा जा रहा है सेज यानि बिस्तरा कहा जा जा रहा है सि एक समय था जब पूरे प्रिथिवी पर पानी था पूरे पृति थरती क्या होती है उसमें बाहर निकलती है पानी से उपर निकल जाती है लेकिन और कैसी है संकुचित संकुचित मतलब होता है सी दो होगा है उची नीची सडग बुढ़िया के कूबड़ C सी का मतलब होता है के समान अब सड़क कैसी है। सड़क कैसी है उची नीची है किसके समान है बुढ़िया के कूबड सी कूबड क्या है बिमारी होती है यह वाला पार्ट जो पीछे वाला भाग है उपर उठ जाता है तो बता जा रहा है जो सड़क है वो बुढ़िया के कूबड के जैसी है है ना तो जहां पर के समान आएग अगला question है जान पढ़ता है नेत्र देख बड़े-बड़े हीरकों में गोल नीलम है जड़े आप पहचानिए कौन सा लंकार है पहले पंक्ति ध्यान से देखिए क्या लिखा है जाने लिखा है तो जहां पे मानो जनु जानाओ मानो मनु मानु सब्दाएंगे तो कौन सा लंक भगवान या नेत्र या आँख की बात हो रही है भगवान को समझ लो किसी कभी समझ लो आँख जो है नेत्र है कैसे हैं बड़े-बड़े हैं अब बताया जा रहा है संभावना प्रगटकी जा रहे हीरकों में गोल नीलम है जड़े जैसे हीरा में नीलम लगा दिया जाए वैसे ही आँख प्रतीत हो रहा है, मालूम पढ़ रहा है, तो यहाँ पे आपको दिखना है जान, विससी से आपको लिख देना है उत्प्रिक्षालंकार, क्लियर, अगला दिखते हैं, अगला कुस्च्चन है, मोती की लडियों से सुन्दर जहरते हैं, जाग भरे निर्जर, तो यहाँ पे है के समान, क्या है के समान, आप यहाँ पे ध्यान दो, क्या लिखा है, पहले आर्थ समझो, लिखा है, मोती की लडियों के समान, जैसे मोती की लडियों सुन्दर होती है, वैसे ही जरते हैं, क्या जाग भरे निरजर, मोती की लड़ी क्या होती है, मोती के जो गुच्छे होते हैं, बहुत सारे मोती अगर गुच्छे में हो, तो उसे हम लोग क्या कहेंगे, मोती की लड लड़िए तो यहां पर बताए रहा है मोति की लड़ियों के समान ज़रते हैं जाग भरे निर्जğर निरज्धर का मतलो होता है जर मैं से जो जरक निकलता है यहांने mejorar है то और पेerson कर दोला पीपल के पत्σω के समान मन डोलता है तो इसलिए कमालंकर है अगला है अगला है जूठे जान इनसंग रही मन मुह निक्सते बैन याहिते मानव की ये बातन को बिधनैन यहां पर देख रहा है क्या लिखा है मानव लिखा है तो जहां पर जन जाना हूँ मन मानव जैसे सब्दाएंगे आपको आखे बंद करके लिख देना है उत्परिक्षा अलंकार ठीक है तो वीडियो कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताईएगा और अगर आप अलंकार का पू भासा, अनुप्रास, अलंकार, यमक, अलंकार, जितने भी अलंकार हैं, सभी अलंकार का अलग से मैंने वीडियो बनाया है, तो आप ले लिस्ट में जाके देख सकते हैं, इसका लिंक मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, तो आप जाके वहां से देख लेन और इक्जाम देके आके जरूर कमेंट करके बताना आपको कौन कौन से क्वेस्चन आये थे और इस चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा वीडियो देखने के लिए धन्यवाद